मुखिया दीदी, मुखिया दीदी, मुखिया दीदी, मुखिया दीदी।
क्या बात है धनेसर?
मुखिया दीदी, इस जंगल में टायर जला के फेंक रहा था, इसीलिए आज इसको आपके सामने पकड़ के लाए हैं।
कब समझोगे तुम लोग, जंगल में आग लगाने से हमें कितना नुकसान होता है?
नुकसान? जंगल में आग लगने से नुकसान कैसा मुखिया दीदी? हम लोग तो महुआ चुनने के लिए जंगल में अक्सर आग लगाते रहते हैं।
हाँ मुखिया दीदी, और हम भी तो शहद उतारने के लिए जंगल में हमेशा आग जलाते रहते हैं।
और यही छोटी सी आग सूखे पत्तों और हवाओं का सहारा लेकर पूरे जंगल को जलाकर राख कर देती है। जानते हो ना तुम सब कि हम किसान अपने खेतों में धान और गेहूं उगाने के लिए हल चलाते हैं, पटवन करते हैं, खूब कड़ी मेहनत करते हैं, तब जाकर दो तीन फीट फसल उगती है और जिससे हमारा भोजन होता है। क्या तुमने कभी सोचा है कि जंगल के इन पेड़ पौधों का किसान कौन है? कौन इसमें हल चलाता होगा? कौन इनकी मिट्टी हल्की करता होगा? और कौन इसकी देखभाल करता होगा?
ये सब हम लोग का जानेंगे मुखिया दीदी।
जंगल की मिट्टी के ऊपरी सतह पर कई प्रकार के कीट, केंचुए और गुबरैल होते हैं। ये कीट उस मिट्टी को चाट चाट कर भुरभुरा बनाते हैं। फिर उस भुरभुरी मिट्टी पर बीज गिरता है और वो पनपकर पेड़ बनता है। वास्तव में यही कीट जंगल का किसान होते हैं। फिर जब हम इस जंगल में आग लगा देते हैं तो ये जंगल के किसान जलकर मर जाते हैं। मर जाते हैं ये किसान।
ऐसा होता है बेटी, ये तो ये तो हम लोगों को पता ही नहीं था। हम लोग अपने छोटे छोटे फायदे के लिए बात बात में जंगल में आग लगा देते हैं।
और जानते हैं काका, जिस तरह आग से जलकर मनुष्य घायल हो जाता है, ठीक उसी तरह आग से जलकर पेड़ पौधे भी घायल हो जाते हैं और धीरे धीरे कई बीमारियों का शिकार होकर वे मर जाते हैं।
बाप रे बाप, बेटी, अनजाने में हम सब इतना बड़ा पाप कर रहे हैं।
और सिर्फ यही नहीं होता, जंगल की जली हुई मिट्टी और राख वर्षा के जल में आसानी से बह जाती हैं और ये बहकर धरती की उर्वरा शक्ति को हमेशा के लिए समाप्त कर देती है। और सुनो, जंगल में बार बार आग लगने से वहां की मिट्टी पक जाती है और ये तो हम सभी जानते हैं कि पकी हुई मिट्टियों में बीज नहीं पनपते।
बाप रे, इतना बड़ा नुकसान।
दीदी, आज हमको बहुत अफसोस हो रहा है, बहुत अफसोस हो रहा है।
कि हम अपने फायदे के लिए जंगल में आग लगा देते हैं और कभी-कभी तो जंगल में लगी हुई आग को देखकर छोड़ देते हैं कि इससे हमें क्या, पर ऐसा नहीं है। जंगल जंगल हमें बहुत कुछ देता है। दीदी, आज से हम ये प्रण करते हैं कि जंगल की रक्षा करेंगे।
हाँ दीदी, आज से हम सब मिलकर ये प्रण करते हैं कि अब से हम सब मिलकर जंगल की रक्षा करेंगे।
बहुत खूब, बहुत खूब।